तो हलो दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चैनल अगेन आज है जुन और अभी सुबह के बजरें हैं पांच बजरें और मैं भी जा रहा हूं पहाडों में दूर कहीं किसी माता के मंदिर में कौन सी माता का मंदिर है ये तो मुझे नहीं मालूम लेकिन जहां भी जा रहा है दो मस् तो चलिए चलते हैं पावन जी पुठाज हो गया अरह पावन है ओसमा तो आव जोसको एकिलेंट हो जाए और हम आई है कौन सी माता देरी? हिंग राज हिंग राज माता जो कहीं दूर पाहडियों पे है आपको दिखाता हूना जा रहा मुझे तो चक्कर आ रहे हैं वैसा यह सीड़ियां बनी हुए सीड़ियां तो वहां तक थोड़ सी दूर है बागे खड़ी चड़ाई है पत्थर ही पत्थर और यह दो नन्हें बालक आगे जा रहे हैं अरे रुक जाओ रुक जाओ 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 बादलों सोभी पर आ गया है जाओ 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 पर जाओ ज़ले शचछिंधा जला जाओ आओ वाई दर से नोगा माता कशक्र और शुक्र ली बोली है गष्ट इंदा जा है क्या जुत है न मैं जिंदा रहा है वीट हो जिन जिंदा है जा है जुत अब बाई पांच में आधी करते हुट पांच में आधी पाई कर चल दोघ्ट नोटी था इंटने अर्व जोगारी ग्राव अलीजा से जहाँ ना जाँ अलिध को अगश सपाफ निए ्ाब अलीकूप्टर देह घल में अलीकूप्टर्ल नहीं पाव बातो दो पना पाव हो यो मापाव के जुछ नहीं पाव हो यो जाए लेकिन पूरी खड़ी चट आई है तो पूरी खड़ी चट आई है बोर्च एरह स्टीप है 70-Degree Crangle हो गए है तरह से देखो अभी भी नहीं समझ में आ रहा होगा आपको दोस्तों निमोद गाउं नीम का थाना से दक्षिन पूर्व दिशा में 9 किलोमेटर की दूरी परिस्तित है अगर आप भी यहां इस मंदिर में आना चाहते हैं तो पहले आपको निमोद गाउं से होते हुए सामने की पहाड़ी पर खड़ी चड़ाई चड़नी पड़ती है ज जो सही मायने में हमारी लाइफ में वैल्यू एड़ कर पाती है और ये जगह उन्ही जगों में से एक है कुल में तो सामने क्या कर देगो कि जने छोटे दिख रहे हैं अब है तक सूरज निकाना है ताइम के हो रहा है वैसा आपार पांच मस्की फूर पीजिए पर देख सके तुनी वहला है के अधुलर वैसा एक नूर बोच अधा स्टीप है दिखाता हम आप भेज सके अभी वहाँ पे हम बैठेते हैं यहाँ से कुछ ऐसे हैं मंदिर अंदर गुषके जए हम आपकी टुछ पर निचे उतर गया है आदी दूर आगए उतरने में ही जएदा जोगी है तो नहीं आया चड़ने में तो भाई हालत खराब हो गई थी उतना थोड़ा आसान था इतना भी आसानी ता लेकिन चड़ने कंपेरिजन में बहुत आसान था दो बंदू यहां बैठे हैं ताल जालो खड़ा हो बैठा का यह काम चाल लगो कड़ा हो तो गाइस फाइनली नीचे पहुच गए है यह चार उत्रुप जंगली फोटा सा जंगल आपको दिख रहा है सुबह पांत बज़े चटने लगे थे और अभी बज़ रहे हैं कित्र बज़ रहे हैं अभी साथ बज़ रहे हैं दो गंटे लगे आने और जाने में लेकिन फूरा बाइसा वसूल था अगर आप भी अगर आना चाहते हो तो सोच समझ के आना हालत खराब होने वाली है अगर आना चाहते हैं